शुरू कर चुके हैं द डिबेट. बहनों भाइयों, नीति आयोग ने चेतावनी दी है कि देश में कोरोना विकराल रूप से फैल सकता है। उसके बावजूद हम स्कूल, कॉलेज और सब कुछ ओपन कर रहे हैं, क्या ये सुरक्षित है? इस विषय पर आज हम गंभीर परिचर्चा को यहाँ पर आयोजित कर रहे हैं। बहनों भाइयों, भारत सरकार के नीति आयोग ने, जी हाँ, इस बात पर खास गौर करिएगा कि भारत सरकार के नीति आयोग ने दावा किया है कि सितंबर में कोरोना पीक पर जा सकता है। सितंबर और अक्टूबर तीन से चार लाख केस रोजाना आ सकते हैं, वो भी नए, और इसमें 20 परसेंट हॉस्पिटलाइजेशन के केस हो सकते हैं। ये चेतावनी भारत सरकार के नीति आयोग ने बहुत स्टडी के बाद जारी की है। यानी अभी कोरोना का खतरा हमारे और आपके पास से हटा नहीं है और हमें इसे बेहद गंभीरता से लेना चाहिए, क्योंकि दो लापरवाहियों ने हमारी पूरी जिंदगी को तबाह और बर्बाद कर दिया। हमारे असंख्य लोग, भाई बहन, दोस्त, रिश्तेदार, जानने वाले, न जाने कितने लोग काल के गाल में समा गए। बिना ऑक्सीजन के तड़प तड़प कर मरते हुए लोगों को हमने इस देश में देखा है। उन लोगों को भी देखा है जिनको अंतिम संस्कार भी इज्जत से नसीब नहीं हुआ, और उनको भी देखा है जिनकी लाशों को कुत्ते और चील कौवे नोच कर खा गए। बहनों भाइयों, जब मैं ये बात कहता हूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और मैं उन दृश्य को याद करता हूं जो हमने मई और जून के महीने में, अप्रैल के महीने में UTTAR PRADESH की धरती पर देखा है। आज मैंने इस परिचर्चा को इसलिए आयोजित किया है क्योंकि आज से स्कूल कॉलेज खोल दिए गए हैं, कोचिंग संस्थान और तमाम शैक्षणिक संस्थानों को ओपन कर दिया गया और हम कंप्लीटली अनलॉक हो चुके हैं। क्या ये सही वक्त है हमें सब तरह की पाबंदियों को हटा लेने का? जवाब है नहीं, क्योंकि जो एक्सपर्ट्स हैं, जो नीति आयोग के साथ काम कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि कोरोना आपके नज़दीक है और सितंबर अक्टूबर में यह भयानक तरीके से फैल सकता है। तो फिर क्या कारण है कि हम इतनी जल्दबाजी में हैं? क्या हम पर बाजार का दबाव है, या हम पर टैक्स उगाहने का दबाव है, या फिर हमने जरूरी बंदोबस्त कर लिए हैं? जरूरी बंदोबस्त नहीं है। आपको हकीकत का सामना करना चाहिए। मत भूलिए कि अप्रैल मई के महीनों में क्या हुआ था, जून के महीने तक कैसे हालात थे UTTAR PRADESH के भीतर। अगर हम सब अनलॉक कर रहे हैं तो क्या हमारी प्रिपरेशन का लेवल वो है? जवाब है नहीं। तो फिर हम खोल क्यों रहे हैं? आज से तमाम स्कूल कॉलेज खोल दिए गए हैं और बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में वैक्सीनेशन की स्थिति पूरे देश में नीचे से चल रही है। हम वैक्सीनेशन के मामले में सबसे फिसड्डी राज्यों में से एक हैं। ऐसे हालात में अगर हम सब कुछ ओपन कर रहे हैं तो हम भारी खतरे को दावत दे रहे हैं, क्योंकि सब ये कह रहे हैं और एक्सपर्ट ये कह रहे हैं, विशेषज्ञ कह रहे हैं, महामारी के एक्सपर्ट कह रहे हैं, डॉक्टर्स कह रहे हैं कि कोरोना की तीसरी लहर डेल्टा प्लस प्लस का जो टूटा हुआ वेरिएंट है, ये बच्चों पर, 18 साल से कम के लोगों, बच्चों पर ज्यादा खतरे का संकेत देता है।
लैंसेट की स्टडी में भी ये बात सामने आई है कि पहली लहर में बुजुर्ग, दूसरे में यंग एज के लोग और तीसरी लहर हमारे बच्चों के लिए ठीक नहीं है, खतरा है और खतरा हमारे आपके पास विद्यमान है। मैं हमेशा से कहता हूं कि कोरोना को हम विज्ञान से हरा सकते हैं, नेता नहीं हरा सकते हैं उसको, आईएएस आईपीएस अफसर नहीं हरा सकते हैं। कोरोना को विज्ञान, महामारी एक्सपर्ट और डॉक्टर्स ही हैंडल कर सकते हैं। कृपया मेरा सरकारों से निवेदन है कि इस मामले में कोई भी एडवाइजरी वो खुद न जारी करें, कोई भी एडवाइजरी डॉक्टर्स और विशेषज्ञों के पैनल द्वारा जारी हो। वो जब ये कहें कि अब कोई खतरा नहीं है, हमको सब कुछ अनलॉक कर दिया जाना चाहिए, स्कूल कॉलेज खोल दिए जाने चाहिए, तभी सरकारों को इस तरह के आदेश देने चाहिए। क्योंकि कोरोना के बारे में सरकारों को कुछ नहीं पता है, नेताओं मंत्रियों को कुछ नहीं पता है। इसके बारे में विशेषज्ञ लोग ही बेहतर जानकारी दे सकते हैं। और ये बात मैं शुरू से पिछले डेढ़ साल से अधिक वक्त से ये बात कहता आ रहा हूं कि कोरोना की हैंडलिंग एक्सपर्ट के जरिए होनी चाहिए, डॉक्टर्स और महामारी के विशेषज्ञ करें। हमें इस पर व्यापक स्टडी करनी चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि हम फायर फाइटिंग तब करते हैं जब हमारे घर आग लगी होती है, आग बुझाने तब दौड़ते हैं जब आग लग चुकी होती है। हम पहले से कोई भी प्रिकॉशन नहीं लेते हैं। अगर इन बच्चों को कुछ हो गया तो क्या हम इन्हें ऑक्सीजन उपलब्ध करा पाएंगे? जवाब है नहीं। क्या हम इन्हें अस्पताल में बेड उपलब्ध करा पाएंगे? जवाब है नहीं। क्या हम इन्हें इलाज और रेमडेसिविर या दूसरे ज़रूरी दवाएं दे पाएंगे? जवाब है नहीं। क्या हम इनका समुचित मात्रा में कोरोना का टेस्ट कर पाएंगे? जवाब है कि आपने खुद देखा है कि अप्रैल मई में क्या हुआ। तो ऐसे हालात में जब खतरा अभी टला नहीं, कोई निजी संस्थान नहीं, कोई पैनिक बटन नहीं दबा रहा है, भारत सरकार का नीति आयोग खुद कह रहा है कि सितंबर और अक्टूबर बेहद खतरनाक हैं, तीन से चार लाख केसेस पर डे आ सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट हॉस्पिटलाइजेशन की स्थिति होगी, हमको वेंटिलेटर्स तैयार रखने चाहिए, ऑक्सीजन युक्त बेड तैयार रखनी चाहिए, आईसीयू तैयार रखना चाहिए, दवाएं पहले से खरीद लेना चाहिए। और ऑक्सीजन की ज़रूरत UTTAR PRADESH में दो हज़ार मैट्रिक, दो हज़ार मैट्रिक टन से ज़्यादा की पर डे उपलब्ध ज़रूरत पड़ सकती है। क्या UTTAR PRADESH में इतनी उपलब्धता है? हमें इन सब चीज़ों के बारे में ये वक्त है ऑडिट कर लेना चाहिए। अगर विपत्ति सामने खड़ी है तो हम सर झुका के या सर को मिट्टी में, में गड़ा के बच के नहीं निकल सकते हैं। हमें विपत्ति का सामना करने के लिए अपनी तैयारियों पर ध्यान देना चाहिए। क्या हमारी तैयारी उस स्तर की है कि हम अपने बच्चों को बचा सकें? हमें इसके बारे में सोचना पड़ेगा। और मैं उन माता-पिता से भी कहता हूं जो अपने बच्चों को स्कूल भेजने की जिद पर अड़े हुए हैं, कृपया विचार कीजिए।
अभिभावकों से भी कहना चाहूंगा, स्कूल प्रबंधन से भी कहना चाहूंगा कि कृपया विचार कीजिए, आपके लिए आवश्यक क्या है, अपने बच्चों की जान या फिर पढ़ाई या फिर निजी स्कूलों को फीस देना। निजी स्कूल चलते रहें या सिर्फ आप अपने बच्चों की जान को खतरे में डाल देंगे। इस बात से मैं सहमत हूं कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में गिरावट आएगी, बट नेचुरल है कि आएगी, निश्चित आएगी। मैं सहमत हूं इस बात से कि शिक्षा के स्तर में गिरावट आएगी एक दो साल में, लेकिन हम उसे रिकवर कर सकते हैं। आने वाले समय में हम बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई पर फोकस करके उसे रिकवर कर सकते हैं, लेकिन किसी की जान चली गई तो वो रिकवर नहीं कर सकते। इस हकीकत को आप कब स्वीकारिएगा? विपत्तियों का पहाड़ आपके समक्ष आने वाला है फिर से, और ये चेतावनी मैं एक्सपर्ट्स की ओपिनियन के जरिए आप तक पहुंचा रहा हूं कि आने वाले वक्त में कोरोना का खतरा हमारे और आपके ऊपर भयानक और बहुत ही भयानक है। मैं डरवा नहीं रहा हूं, हमेशा की तरह आपको सलाह दे रहा हूं, मान जाएंगे आपके लिए बेहतर है, आपके बच्चों के लिए बेहतर है, आने वाली जनरेशन्स के लिए बेहतर है। नहीं मानेंगे तो खामियाजा अप्रैल, मई और जून के महीनों में क्या हालात हुए आपने बेहतर देखा है। कुछ बयान सुने आप।
तो हालात आज दिख रहे हैं जो लगातार टेस्टिंग के बाद और वैक्सीनेशन को भी देखते हुए आ, मुश्किल से 15, 19, 20, 23, 25 केसेस प्रतिदिन हमारे UTTAR PRADESH में आ रही है पॉजिटिव केसेस, और आज के दिन अभी तीन सौ बावन केसेस हमारे पास सब मिला के एक्टिव केसेस बाकी रह गए हैं। आज अगर शिक्षक संस्थाएं खुल रहे हैं तो कोई ऐसी बात नहीं है। यदि थोड़ा सा भी हमको भनक लगेगा कि कहीं कुछ बढ़ोतरी होने की संभावना है तो हम बंद करवा देंगे।
सरकार ने बच्चों को स्कूल भेजने का जो निर्णय लिया है, मुझे लगता नहीं कि सरकार ने कोई तैयारी कर रखी है। हाँ, अलग बात है कि बच्चों से इनको मोहब्बत नहीं है। बच्चों को भेजकर मुझे लगता है जिस तरह से बिना तैयारी के बच्चों को भेजना बच्चों को मौत के मुंह में डालने के बराबर है।
नेशनल डिजास्टर कमेटी ने भी ये बोला है कि सितंबर अक्टूबर में तीसरी जो लहर है वो हिंदुस्तान के अंदर दस्तक दे सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण ये है कि अभी तक हमारे बच्चों के लिए या 18 साल की कम उम्र के लोगों के लिए, खासतौर से बच्चों के लिए, इस समय कोई भी वैक्सीनेशन हिंदुस्तान में या विश्व में उपलब्ध नहीं है, अभी टेस्टिंग चल रही है। तो इस समय ये रिस्क लेना उचित नहीं लगता।
कोरोना के बाद पहली बार हमारे क्लास सिक्स वगैरह के बच्चे स्कूल आ रहे हैं फिजिकली, तो थोड़े हम उत्साहित भी हैं। जिसको कहते हैं कि दूध का जला छाछ फूक कर पीता है, उस हिसाब से हम बहुत ज़्यादा सावधानी भी बरतने की कोशिश कर रहे हैं कि ताकि हमारे सारे बच्चे सुरक्षित रहें।
तो आज के कार्यक्रम में मैंने UTTAR PRADESH के 24 करोड़ लोगों के मेडिकल एक्सपर्ट डॉक्टर सूर्यकांत जी को आमंत्रित किया है। नेशनल वाइस चेयरमैन है।